नमश्कार में उप्रिया विहारी नियूज में आपका स्वागत है आप सभी को होली के हारदिक शुबकाम नाए अब चले बढ़ते हैं विहार की शाम तक की बड़ी खबरों की और विस्तार से विहार समय देश भर में आज मनाई जा रही है होली विहार समय देश भर के कई हिस्सों में आज होली मनाई जा रही है सुबै से ही बिहारवासी होली के रग में सराबोर नजर आ रहे हैं सुबै से ही लोग एक दूसरे को रंग लगा कर और गले मिलकर बढ़ाई भी दे रहे हैं होली के अफसर पर पड़ोसी रिश्चिदार दोस्त और गिले शिक्वे अपने दूर करके लोग हर कोई एक दूसरे को शिबकामनाई दे रहे हैं होली के स्वावन अपसर को लेकर प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी और राश्चिपती रामनाथ कोविन ने देश्वासियों को होली के शिबकामनाई दी है साथ ही होली की तारीक को लेकर भी इस बार काफी संशय देखने को मिला था श्रनिवार को हस्त नक्षत्र और व्रिधी योग में होली उनिस्मार्श को आज मनाई जा रही है होली में बढ़ी सूरज की तपश अगले 48 घंटों में दिखेगी जुल साने वाली गर्मी होली के मौके पर इस बार सूरज की मार आम लोगों पर और ज्यादा तीव रगती से देखने को मिलने वाली है आलम कुछ यूँ है कि प्रदेश के प्रमुक शेरों के अधिक्तम और न्यूंतम तापमान में लगातार व्रिधी देखी जा रही है मिली जानकारी के अनुसार बांका में अधिक्तम तापमान 37,7 डिग्री से दर्श किया गया मौसम पुर्वानुमान के अनुसार होली के दिन यानि आज मौसम विग्यान के इंदर पटना के मुताबिक 24 घंटे के दौरान प्रदेश का मौसम सुष्क बना रहा है और आसमान साफ रहा प्रदेश का मौसम सुष्क रहने के साथ साथ 2-3 डिग्री की व्रधी का पुर्वानुमान भी अगले 48 घंटे में जोताई गया है ऐसे में प्रदेश का पाराग 40 डिग्री सेल्सियस के पार ज़ा सकता है ग्यात हो आने वाले दुनों में सुरज की तपिश बढ़ने से लोगों को थोड़ी परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है ऐसे में मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि इस मौसम में स्वास्तिपल विशेश ध्यान रखने की जरूरत है लालु पर भोजपूरी फिल्म लाल्टेन बनकर हुई तैयार लालु प्रसाद यादव की जीवनी पर बनी लाल्टेन फिल्म जलदी दर्शोकों के बीच में प्रकाशुत होने वाली है क्योंकि लालू पर भोजपूरी फिल्म लालटेन बन कर तयार हो गई है मीडिया में चड़ रही खबरों के नुसार भोजपूरी में लालटेन नाम से बनी इस फिल्म का ट्रेलर भी बन कर तयार हो गया है इस फिल्म में लालू प्रसाद यादव का किरदार यश्कुमार रे निभाया है जबकि रापरी देवी की भूमिका में स्मृतिस सनहा दिखेंगी इस फिल्म के डारेक्टर धीरू यादव और प्रेड्यूसर सुमन वर्मा है आपको बता दे कि लालू रापरी रियल लाइफ में भी ठेट भोजपुरी बोलते हैं और लाटेन फिल्म भी भोजपुरी में बनाई गई है भोजपुरी वासियो को भी फिल्म अपने और आकरश करती नजर आई है क्योंकि कोरोना के दो साल के बाद इस बार होली धूमधाम से बनाई जा रही है जो इसके बाद ही पुलिस को कानून विवस्ता में बाधा आने की आश्रंका है जिसके बाद ही अब पुलिस होली को लेकर अलर्ट मोड में नजर आई है सुबह से ही होली को लेकर बिहार बंदे रिशेद विभाग लगातार शराप की कारोबार और शराप पीने वाल लोग पर मुस्तेजी से अभियान चलाते नजर आ रहे हैं राज़ाने की सरकों पर देरात वाहंचालकों की जाच करते नजर आए हैं बोध गया के बाद बिहार में यहां बनेगा भवे दार्शनिक सल बिहार में एक के बाद अनिक दार्शनिक सल बनाने की तयारी हो रही है बोध गया को तो परिटन के लिहास से विक्सित करने का काम किया ही गया लेकिन अब बिहार के एक और जिले को दार्शनिक सल के रूप मे परिपूर्ण बनाने की कवायद तेज कर दी गई है मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार नवादा जुले के हरीचंद्र स्टेडियम सिद्गोवर्धन मंदर में तीन नए मंदरों का अंदर्मान करवाय जा रहा है स्वास्तवभा की तरफ से मिली जौनकारी के रुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 7 मामलों की पुष्टी हुई है जिसके बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संख्या 50 पर पहुँच गई है तो सहरसा समस्तिपुर शेखपुरा में 2-2 मामलों की पुष्टी भी वहीं सुपॉल में एक मरीज के रिपोर्ट पॉजिटिव आई है इसके साथ ही देश भर में कोरोना के मामलों में गिरावट जा रही है तो बीत दोन दिन के रिकॉड की बात करें तो बिहार में इस आयूबर के 8149 बच्चों को टीका देने का काम किया गया है छुसके तहत ही जहां पहले दिन 1265 बच्चों को टीका दिया गया वहीं दूसरे दिन 6884 बच्चों का टीका करन किया गया अस्वा सिवभाग की माने तो होली के बाद बच्चों के वाक्सिनेशन में तेजी आएगी क्योंकि अभी स्कूल खुले नहीं है स्कूल खुलने के साथ ही बच्चों को स्कूल वाइस प्लान मना कर टीका लगाने का काम किया जाएगा आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि विहार में कुल 56.26 बच्चों को टीका लगाया जाना है होली बाद वापसी के लिए दो दर्जन से अधिक है स्पेशल ट्रेने होली के मौके पर घर आने वालों का अमबार आज होली के दिन भी देखने को मिला जिसके तहती 20 मात से विहार से बाहर जाने वालों की किसी भी रेगलर ट्रेट में सीच तो उधिन नहीं मिलेगी लेकिन होली के बाद वापस लोटने वालों के सहूलियत को ध्यान में रखते वे कई होली स्पेशल ट्रेन का परिशालन करवाय जा रहा है जिसके तहती पतना दिली, AC सुपरफास्ट गतिशक्ती फेस्टिवल स्पेशल एक्सप्रेस, पतना अमरित सर, AC सुपरफास्ट गतिशक्ती फेस्टिवल स्पेशल एक्सप्रेस, पतना दुर्ग होली फेस्टिवल एक्सप्रेस और जोगबन यानंद विहार फेस्टिवल स अन्य जिलों में भी मिल जाएगी इस बावत नगर आयुक्त के आग्रह को विद्यूत वीनियामक आयोग ने ये कहकर खारिच कर दिया कि हमामरा नगर विकास विभाग और वित्विभाग के बीच विचारा धीन है जब तक दोनों विभाग सेंट रूप से इस पर निर्ने नहीं लेंगे इसे लागू करना उचित नहीं है इस निर्ने से नगर निगम को सालाना पांच करूर रूपे की वसूली को जटका लगा है वहीं एक अप्रेल से बिचली बिल के साथ धाई फीस दियतरिक्त टाक्स की राशी जो देना था इससे भी लोगों को राहत मिल गई है बिहार सरकार के मंत्री ने राजट पर किया आफका टाक्ष मिधान परिसाद में विभागिये बजट भाशन में राजट के चुनाप चिन्ह लाल्टेन पर उर्जा और योजना एवं विकास मंत्री विजवेंद्र प्रसाद यादव ने खूब तंच कसा इस दोरानी विजवेंद्र प्रसाद यादव चुठकी लेते वे कहते नजर आए कि बिजली क्यों प्लब्धता इतनी है कि राजट कारियाने मिलेगी लाल्टेन भी बिजली से जलती है इस दोरानी मंत्री ने कहा कि जब राजट का गठन हुआ था उस समय घर घर लाल्टेन जलता था इसी के चलते पार्टी का चुनाफ चिनह भी लाल्टेन लखा गया क्या पता था कि नितिश कुमार की सरकार जब आएगी और लाल्टेन की बत्ती गुल हो जाएगी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि विजएंद प्रिसाद यादव वित्यवर्ष 2022-23 पर उर्जवा और योज़ा एवं विकास वभाग के बजट पर विधान परिसद में बाद वबाद की बाद सरकार को उत्तर दे रहे थे तेजस्वीकों नहीं मुकेश सेहनी को मुख्य मंतरी बनाना चाहते हैं पपूयादव जनेतिकार पार्टी के मुख्या पपूयादर ने अब बिहार के मुуж्ग्य मंतरी को लेकर बड़ी बात कही है जिसके तहत मीडिया से बात्शीत की दौराण उन्होंने मुकिय मंतरी बनाने की बात कह दी इस बाब स्थ्बाब जाब सुप्रीमों पपुयादर ने कहा कि अगर मुकिय शिणि को बिहार का मुकिय मंतरी بنना है तो लाठी खाने की आदर डालने नी होगी जाब सुप्रीमों ने कहा कि देव गौरा जी, मोदी जी प्रधान मंतरी हुए, कि नहीं, राबरी देवी मुख्य मंतरी हुई ना, उन्हों ने कहा कि कब कौन मुख्य मंतरी बन जाए कोई नहीं जानता, कीतार किशोड जी और रेनु जी भी उप मुख्य मंतरी हो जाएंगी साथ ही ते जो स्वी आदव पर निशाना साते वे पपोई आदव ने कहा कि राजर जोपिता को नहीं जानता हो परिवार का नहीं पता दूसरों की बात करे वो उनकी सोच है भाजपा पर मुगेश सहनी का कताक्ष मुगेश सहनी की सीट रही बोचहा पर बीते दिन भाजपा ने विहार के मुगेश सहनी ने तंजगसा है तो इसके तहत उन्हा ने कहा कि होली के शुभवसर पर सहयोगी दल ने तौफ़ा दिया है इसके लिए उन्हें धन्यवाद समाज और पूरे अतिपिछ्रे समाज के हक और अधिकार की लड़ाई को सही दिशा मिल लड़ रहे है मुख्या जी 31 मार्श तक सार्वजनी कर दे अपनी पूरी संपती मिहार में पंचायत जन प्रतिनिदियों को हर हाद में अपनी संपती सार्वजनी करना पड़ेगा अपनी संपती का ब्योरा नहीं देने वाले मुख्या और पंचायत जन प्रतिनिदियों की अब खेर नहीं इसके लिए 31 मार्श तक की समय सीमा तै की गई है ऐसा नहीं करने वाले मुख्या के खिलाफ 15 अप्रेल तक कारवाई हो जाएगी पटनाक में अभी तक किसी भी मुख्या या जन प्रतिनिधी ने ऐसा नहीं किया है इसके बाद प्रसाशन की तरफ से अब सक्ती बढ़ती जारी है इसके लिए बकायदा सभी जुलों के डीम के सतर पर पत्र भी जारी किया गया है संपत्ती के ब्योरे में उनके द्वारा अरजित चल और अचल संपत्ती का विवरन होना चाहिए इससे जुले की वेब साइट पर अप्लोड करना है ताकि आम लोग भी इसे देख सके कपिल शर्मा ने फिल्म के लिए लिया दिलिवरी बॉय का लुक कॉमेडी किंग कपिल शर्मा इंदिनो नंदिता दास की फिल्म ओडिसास भुवनेश्वर की शूटिंग कर रहे है इस विल्म ने वो एक फूट डिलिवरी राइडर का रोल प्ले करते वे दिखाई पड़ेंगे शुक्रबार को कपिल शर्मा के एक फैन ने ओरंज टी-शिट पर उनकी फोटो शेर की है आज मार्क वूर्ड दाहीनी कोहिनी में चोट के कारण IPL से बाहर हो गया है उन्हें मेगा उक्षन में लखनाओ की टीम ने 7.56 करोड की बड़ी रुकीमत पर खरीदा था फिलाल इंग्लैंड की टीम वेस्ट इंडीस की साथ टेस्ट मैच खेल रही है उन्हें वेस्ट इंडीस के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के तीसरे दिन चोट लगी थी जिसके कारण वो पहली इनिंग में केवल 5 ओवर की गेंद बाजी कर पाये थे दूसरी इनिंग में तो वो मैदान में भी नहीं उतरे थे लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़तें आज की सवाल क्यों आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अनुसार आज आप अपनी होली कैसे मना रहे हैं अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए वस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटी देने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बला आइक ओन दबाना ना भूले धन्यवाद